हाई फ्रेंड्स मेरा नाम है टोनी स्टाक उर्फ आईरन मैन आज मैं आप लोग को बताऊंगा अपनी एक हॉंटेड स्टोरी के बारे में जो मेरे साथ हुई मेरे स्कूल के टाइम में तो हुआ यू कि आज क्लास में था मैस का पिरियड तो बच्चो ये वाला कोस्टिन कौन करेगा एकदम सिंपल कोश्चन है वन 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 इंटू थ्री चलो थैनोस तुम खड़े हो तुम बताओ 111 को तीन से मल्टिप्लाई करे तो क्या आएगा सर 113 नो गलत जवाब तुमको इतना इजी मैस नहीं आ रहा है बेटा टोनी चलो बेटा तुम इसे सॉल्ब करके बताओ ये कितना इजी कोश्चन है जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा वो सॉरी सर मुझे इसका आंसर नहीं पता ऐसा नहीं था कि मुझे आंसर नहीं पता था मैं Maths में बहुत अच्छा हूं मगर हमेशा से नहीं था पहले मेरी Maths बहुत वीक थी और मैं हमेशा क्लास में सबसे कम marks लाता था एक बार तो मेरे सर ने कहा था कि अगर मैं इस बार फेल हो गया तो मुझे अपना ये साल दुबारा रिपीट करना पड़ेगा मगर तीन महिने पहले मेरे साथ कुछ थोड़ा अजीब हुआ तो बच्चो आपके मैस सर्प्राइज टेस्ट का रिजल्ट आ चुका है तो बेटा थौर तुम्हें मिले हैं 8 out of 10, good लोकी 6, क्रिस 7 out of 10 और टोनी 1 out of 10 ये लेंच हो गया चलो ग्राउंड चले तोनी रुको मुझे तुमसे बात करनी है जी सर बताइए टोनी तुमारा मैस बहुत वीक है तुमारे क्लास में सबसे कम नमबर आए है ऐसे तो विलकुल काम नहीं चलेगा, तुम मैं बहुत मैनत करनी पड़ेगी एक काम करो, तुम इस्कूल के बाद मैस की एक्स्ट्रा क्लास बिटेंड करो तुमारी कोई भी फीस नहें लगेगी बस तुम अपने parents को बता दे ना कि तुमारी math की extra classes चालू हो गई है ठीक है sir, लेकिन मेरी classes कहाँ पर होंगी यहीं school में third floor पर room number 333 में तुमको पढ़ना है, कल से ही आ जाना ओके sir फिर अगले दिन, school खतम होने के बाद, मैं extra class लेने room number 333 में गया जहाँ पर जाने के बाद मुझे वहाँ पर कोई नहीं दिखा अरे यहाँ पर तो कोई भी नहीं है यार मुझे बहुत नीन दा रही है एक काम करता हूँ, गेट बंद करके थोड़े दर नहीं पर सो जाता हूँ जब sir आएंगे तो मैं गेट खोल दूँगा तोनी, तुम तो सोग है तो बेटा, हमें मैस की पड़ाई करनी है हाँ सर जी सर, मैं अभी बुक्स निकालता हूँ ओके बेटा, देखो बेटा टोनी मैस सबसे ज़्यादा लॉजिकल सबजेक्ट होता है अगर तुमारा लॉजिक साही है तो तुमारा अंसर जरूर निकलेगा और अगर छोटी सी भी गलती कर दी तो तुमारा पूरा सवाल गलत हो जाएगा मैं तुमारा बेस क्लियर करना चाहता हूँ चलो शुरू से शुरू करते हैं डैविड सर ने मुझे इतने अच्छे से मैस पढ़ाई कि मुझे मैस से प्यार हो गया और मुझे मैस इतने अच्छे से समझ आ गए कि क्लास में सबसे ज़्यादा नंबर मेरे ही आने लगे तो बच्चो इस बार के आपके मैस सर्प्राइज टेस्ट के मार्क्स आ चुके हैं तो थोर 8 out of 10 लोकी 4 तोनी 10 out of 10 very good बेटा तोनी तेरे मैस में 10 out of 10 आ गए इतना जादा ऐसा कैसे हो गया तेरे तो हमेसा कम मार्क्स आते थे इस बार सबसे ज़्यादा कैसे आ गए तुझे क्या लगाता कि तू ही सिर्फ टॉप कर सकता है अब मुझे मैस बहुत पसंद है पता है क्यों मेरे सर की वज़े से डैविट सर ये कौन है अरे डैविट सर ही तो वो सर है जो मुझे एक्स्ट्रा क्लास में मैस पढ़ाते है वो बहुत अच्छे सर है और वो इतना अच्छा समझाते है कि मुझे एक बार में इस सब कुछ समझ में आ जाता है अच्छा क्या बात कर रहा है ये कब हुआ अरे मैंने भी नहीं सुना था और पता है वो एक्स्ट्रा क्लास शोड़कर और कहीं दिखाई भी नहीं देते हैं अच्छा तो मुझे भी उनकी क्लास में ले चलना वाई क्यों बेटा डर गया कि मेरे तुस्से ज़्यादा माकसा जाएंगे अबे यार ऐसी बात नहीं है अच्छा अच्छा ठीक है एक काम करना आज इस स्कूल के बाद मेरे साथ तू भी चलना रूम नंबर 333 में दोनों साथ में मिलकर पढ़ेंगे तो हो गया इस स्कूल खतम चल टोनी अब जल्दी से बता कहा है वो तेरा रूम नंबर 333 चल अच्छा थर्ड फ्लोर पर चले ओके ये देख रूम नंबर 333 अच्छा पर इसमें तो ताला लगा हुआ है और ये ताला कैसे लगा है मैं तो यहाँ पर रोज आता था और ये रोज खुला रहता था अब क्या करें मुझे ग्या पता तू ही बता तो लो आफिस जाकर पूछते हैं कि डैविट सर कब आएंगे ओके एक्स्क्यूज मी सर वो मैं एक्स्ट्रा क्लास लेने गया था नहीं पढ़ाते हैं मैं रोज पढ़ता हूँ डैविट सर से मगर आज उस रूम में लॉक लगा है आप किसी और से ज़रा पूछिए नहीं बेटा मैं यहाँ पर सबको जानता हूँ और यहाँ पर कोई भी डैविट सर नहीं है और रूम नंबर ट्रिपल थ्री में हमेशा ताला लगा रहे था क्यों तुम दोनों कहीं मेरा एपरेल फूल तो नहीं बना रहे हो अरे नहीं नहीं सर अच्छा ठीक है अभी तुम दोनों जाओ और मुझे मेरा काम करने दो अभी मैं बहुत बिजी हूँ यह क्या मजागे टोनी अगर तुझे अपना सीक्रेट नहीं बताना था तुम मुझे साफसाब बोल देता यह डैविट सर के नाम से मेरा पागल क्यों बना रहा था क्या कहा तुमने डैविट सर एक मिनट इदर आओ तुम कैसे जानते हो डैविट सर को अरे वो डैविट सर वो मैस की क्लास लेते हैं रूम नंबर ट्रिपल थी में थर्ड फ्लोर पर मैं आज न अपने इस दोस्त थोर को भी अपने साथी ले जाना चाहता था मैस क्लास लेने के लिए मगर जब हम लोग वहाँ पर पहुचे तो उस रूम में लॉक लगा हुआ था हाँ मैं जानता हूँ डैविट सर को वो बहुत साल पहले यहाँ पर मैस पढ़ाते थे मगर एक दिन पढ़ाते पढ़ाते उन्हें हार्ट अटेक आ गया और वो चल बसे और जिस रूम में उनकी मौत हुई वो रूम था 3-3-3 और उसी दिन के बास से उस रूम में परमानेंट ताला लग गया पर बाबा ऐसा कैसे हो सकता है मैं तो पिछले एक महिने से उनसे मैस की क्लासेज ले रहा हूँ बच्चो तुमने जिसे देखा वो डैविट सर नहीं डैविट सर की आत्मा थी जिन बच्चों को वो चुनते हैं बस उसी को उस रूम में आने देते हैं और कोई भी इंसान उन्हें नहीं देख पाता और उन्होंने कभी भी किसी बच्चे को नुकसान नहीं पहुचाया वो हमेशा सिर्फ कमजोर बच्चों की ही मदद करते हैं क्या आत्मा मैं इतने दिनों से जिन सर से पढ़ रहा था वो एक भूत हैं तो आज का अंसर तो मुझे पता था मगर उस दिन से ले करके आज तक मुझे वो नंबर बोलने में दर लगता है तो ये थी आज की वीडियो अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और ऐसी ही और मज़दार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना